आज का आजाद सिपाही अख़बार आपने पढ़ा क्या बढ़ते रहिए अपना लोग प्रियद्दानिक अख़बार आजाद सिपाही जारकन के नंबर वन यूट्यूब चैनल आजाद सिपाही के विशेश सोग आजाद बोल में आपका स्वागत है मैं हूँ संभू नाच चोधरी जारकन सरकार का ख़जाना खाली है आलम यह है कि सरकार के पास अपने मुलाजीमों को तंखा देने तक के पैसे नहीं है परस 2021 के बजट की तयारी में जूटी सरकार ने जब तमाब इभागों की आर्थिक सिहत का जाजा लिया तो पता चला की खजाने में लाजबती जली हुई है आखिर क्यों ऐसी नौबत पैदा हुई क्यों ऐसी इस्थिती पैदा हुई इस मुद्धे पर चर्चा के लिए आज हमारे साथ आजाद सिपाहे के प्रधान संपात तक त्रीहरी नारायन सिंग्गी है हम चर्चा करेंगे इस पूरे मसले पे और उसके विविन पहलों पे सबसे पहला सवाल ये कि राजे सरकार का खाजाना खाली क्यों है क्या पिछली सरकार आए वे के बिज़ संतुलन साधने में विफल रही यही इसकी बड़ी बज़े है संभूजी राजे सरकार का खाजाना खाली होने का मतलब साफ है कि इन्हों पिछली बार जो बज़ेट बने आता है वो बज़ेट सच के धरातल पर नहीं था सच के धरातल का मतलब होता है कि राजे से आपको आए क्या है आपका खर्च कितना है बरिलिंज कैसे करेंगे कर्च क्या लेंगे हो यह रहा था कि किसी भी योजना कि कोई मुकमल ब्यवस्था नहीं हो रही थी जैसे कहीं गए हमने देखा था कहीं बात कहीं लोग गए किसी ने डिमांड की और वहां से आधेस हो जाता था यह 500 करोड की जोजना हम चालू करते हैं। जगे जगे बाइपास बनाने की योजना हो, जल मिनार बनाने की योजना हो, सड़क बनाने की योजना हो, इस कुलों में सुविदा देने की योजना हो, जो जहां गया वहां घोसणाओं का अंबार लग जाता है। गोसडा करने के पहले वो देखता नहीं ता कि राज्य में पैसे कि क्या इस्तिती है, खजाने में क्या हमारे पास है और जब इस तरह का जब होगा तो डिस्पैलेंस तो होगा है। अजब बिल्कुल उसे हिसाब से होता गया। मुझे लगता है कि सफल मुख्यमंत्री, सफल सरकार वो होती है जो कोई भी योजना की घोसडा करने के पहले वो जान ले कि उसके पास पैसा है कि नहीं है। आँ अजब इस सरकार को बने एक महिना कुछ दिन और मालीजी थीक उसी तरह से है। जैसे माली जब कोई बच्चा किसी घर में नया बच्चा आता है और बच्चा आते ही यह चिंता हो जाए कि उसके दूद के पैसे कहां से आएगे सब्या आते ही जाते की जाएं इसको तो जो हम लोग को सुचना मिल लगी है बहूं जी इसाम इसड़ी हो गई इसकी करजा लो और गी पी उध कर्ज लो और घेविए कहा नो सुनते ते इस सरकार वह आता कि यह पिछली सरकार थी इसमें ऐसा करज लिया गया कर्श की अधायगी कैसे होगी सेपैसे कैसे आजा और कैसे कर्ज भी क्यों लिए गए आप सुन करके चिंता करेंगे यहां योजनाव के सब्सक्राइब निकला माल जिए 500 क्रोड पर टेंडर निकल गया फाइनल हो गया काम सुरू हो गया जानबुषकर के अधिकारी जो है और ठेके दाप टेंडर को डीले कराता था ताकि प्राकलन बढ़ जैसे एक साल डीले करा उसके कारण दूसरे होते तेक्निकल सेंक्शन लेने के नाम पर टेंडर को डीले करा दिया और जैसे ही टेंडर डीले हुआ तो आटमेटी साल बर के आप देखिए और चीजों के दांब ड़ते हैं और उसके नाम पर बेतासा बिर्दी होती है बहुत कम यहां पर ऐसा हुआ है जिस रेट पर टेंडर फाइनल हुआ उस अगाम हुआ है बहुत कम योजनाए हैं किसी किसी में तो हमको बहुत है कि हजार हजार क्रोड़ दो-द जो बनते थे उसमें हम उनों देखा कि 500 क्रोड की योजना पता चला कि 30,000 क्रोड की होगी कंप्रीट नहीं होगी यह नया ट्रेंड हो गया था ज्यार करने इसी तरह से एक और मरिदार सी आपको हम बताते हैं यह बढ़ाता कैसे तो जैसे मानली यह पहले से तैय होता था अध जो गो अí सबाते हैं Haider भी मिना है जो गया हिसको जो से पिर ieron लगा रह है गो सब्सक्राइब करने नहीं तो मिलें है इसको देने लगा रहे है उससे UP इसका यहीं पैसा पह पांतु की चीज इतना चाही चीज बना रहे हो टाइस ऐसा लए गया पड़ाओ चलो फज बढ़ाओ पदा चलो टाइस के नाम पर 200 को बढ़ा दिये ऐसा हुआ है जोजनाए लगातार रिवाइज होती रही हो तो वज़े से रिवाइज बने एक साजिस से का रिवाइज लोग करते गए जबनोत के हिसे आप से रिवाइज नहीं हुआ है साजिसन जो है रिवाइज की जाते रहे जिए जार्खन की हालत यह है कि अभी राजी पे 85,000 क्रोन रुपे का करज है एक एक व्यक्ति आकलन करें तो हर व्यक्ति पेह जन्म लेने वाले सि परिपूर्ण यह राजी आज तक एक आर्थिक मोडल क्यों नहीं खड़ा कर पाया जो बार-बार कोज लेने की नों बताती है राजी बना था उस समय अमरें प्रताब सी मिहावित मंत्री हुआ करते थे उन्होंने जब बजट पेस किया था तो घाटे का बजट तो घाटे क पेस करना है और वहां से कर्ज लेने की तवित्ती शुरू हूँ वहां से याद हुआ और एक और जो सबसे कठिन मतलब करवा जो सच यह है कि 15 साल में राज्य ने 37,000 कोड़ रुपया का कर्ज लिया लेकिन रगवर की जैसे रगवर दास की सरकार राईस मात्र पांस साल में उसने 47,000 कोड़ रुपया का कर्ज लिया या आप कर सकते हैं कि कर्ज लेकर के घी पीने की आदत लगवर सरकार में डाल दी यह पांस साल के अंदर 44,000 कोड़ का जो कर्ज सरकार ने लेगी कैसे करेगी बैलेंस कैसे करेगी जबकि आपको अच्छी तरह पता है कि यहां आप और 85,000 कोड़ रुपया का आप बजट पेस कर रहे हैं ति यह 50,000 कोड़ डिस्वाइनस कैसे आप करेंगे पिछली सरकार में जो सिविल कंस्ट्रक्शन के काम बड़े पैमाने पे हुए तो क्या यह माना जाए कि उसकी एक खोर सी लगई और वजसे राजी को लगतार कर्ज लेना पड़ा के 15,000 क्रोड़ों का सची वाला वाले बार थी वो पूले तेंडर निकला पूली और यह तेंडर निकला निकला एकती है ट्रपर शुनाव को ध्यान मेरा करके इस सरकार ने बहुत तरी सब्सक्राइब तरी विल कर सकते हैं तो इन्नों नैंतिया और कर 30-35,000 क क्वाइब पता नहीं कैसे लोग समझते हैं कि कंक्रीट मतलब वालू सिमेंट सीशा लोहा से अगर कोई काम हम कर देंगे तो यह गजब दाना किसी प्रधान देश 85% लोग यहां किसी प्राधारित है वहां विकास का पैमाना आपका कंप्रीट के जंगल अगरता है करने लगे तो आप तो समझ सकते हैं क्या हो सकता है 2300 क्रोड रुपय पर काम इंदो नतरे करती हैं पैसा कुछ नहीं इलका मिजदार वात है कौन के जो उनको राजस्व की उगाही जो करनी थीं तो 53,000 क्रोड रुपय साहित करनी थी है कि अब तुछिए ही नहीं माना है बिलकुल पै तो आप कैसे कोई योजना कैसे लाग करें कैसे कराई गया मां तो दो मेने बचे हैं कहां से 45 परसेंट नहीं अब तो हुआ भी कि अगर माने यह कुछ पैसे अगर उगायती भी है तो उसकी पहली चीनता तो यह हो जाएगी तंका हम कहां से देंगे देखें किसी विराज्य मे आने पैसे आने राजस्व विवाग से पैसे आने खान विवाग से आने दोनों आपके लुद कर गयी तो उसमें अब घर आ पर त्न 강ामील कामTransile अई on जाएगे इंकम गरास्ते नहीं बढ़ाएंगे और चुना होने काना टैक्स असन हुआ भी नहीं जेस्टी हो जाने के काना इनकी तो अभी तो सुल्वात हुई है संभूजी यह बीज में बाइस में तो भी पैसा नहीं मिलेगा केंद्र से को जेस्टी वाला करेंगे क्या कि मौजूदा सरकार के समख सबसे बड़ी चुनाती है वो है रोजगार के नए अवसार सिजित करना इस सरकार में वादे भी किये हैं कि हम अगले छे मेहनों में पांच लाख लोगों को रोजगार देगे कांग्रेस ने भी अपने गोशना पत्र में वादा किया है कि हर पर अगर आपने उसके लोगों को रखना से देंगे तो नई समस्य आपकी हो जाएगी सबसे बड़ी बात किया हुए कि पिछले पांच साल में एक और सूर्शा के मुझ की तरह यहां पर क्या कहेंगे सम्मुझी आउट सोर्सिंग पर इतने बड़े पैमाने पर लोगों को कर देता कोई हिसाब कर दिककर कोई हिसाब प obt़ारा कर को इसको जरूद पर इसको रखिशे है सबस्ते कि इसको क्लम कर दिए Gra gigant पहले के नहीं ने बड़े वानने गाड़ी से धोड़ो करके मालजी मोधी जा रहा है दो लाकी बीड़ करनी है इनको उठाकर लेके जाईए तो अभी तो सरकार के अंग बन गे तो मानने लगे कि मेरे मगर तो सरकार चली नहीं और वह मांग रहा है नो कर आप नहीं दीजिएगा तो उन्होंने किया है सबसे बड़ी बात है इनके वादे बिल्कुल नेक है करना भी चाहें लेकिन जब पैसा नहीं होगा तो आप कमिटमेट करके दिये कैसे बहुत बड़ी चुनौती होगी एक सवाल यह है कि यह सरकार बजट पेस करने जा रही है और जार्खन के किषान केंदर का लक्षे है क कि 2022 तक किसानों की आमदनी दोगी करते हैं जार्खन में भी सिचाई की सुल्धाएं उनिस सालों में मत्र 2-3 परसेंट बढ़ी है क्या लगता है कि नई बजट में सरकार का फोकस क्रिशी की तरफ होगा अगर सच्वूत में जार्खन का विकास करना है तो क्रिशी के रास्त मेरा अपना मानना कि मौसम के वह से रह करके आप खेती से आप विकास के सपने नहीं बुन सकते हैं आपको अपने बड़ जाना पड़े मतलब बड़े तालाब को दवाने पड़ेंगे आपको यह जो सिचाई योजना है आपको बनाने पड़ेगी दीब बोरी कराना पड़ अनाज की बाहर लग जाएगी आपके पास उसको आप सप्लाई कर दिए थोड़ा सा बजारती वहस्ता करा दीजिए हमें लगता कि बजट का एक मेजर पोर्शन जए हमन सर्कार को किसी पर खर्च करना चाहिए ताकि वो पचासी परसेंट लोगों की जब साध लेंगे ना बहुत सारी समस्यां कर समदान का स्वता हो जाए एक सवाल ये कि अभी मेटकल कॉलेज का निर्मान करा रही थे तीन में नए मेटकल कॉलेज पलामू में जमसेदपूर में और चाहिबासा में पलामू में हजारी बाग में और चाहिवासा में इन तीन जबहों पे मेटकल प्रवाद आरही कंपनी ने अपने हाथ खाड़े कर दिये एक हजार करोड का बुक्तान रुका पड़ा है इस सरकार को नए सची वाले का जो बजटे नए सची वाले भावन बनाने का इसको रोक देना पड़ा है क्या लगता है कि विकार्ज की जरकन भुट पीछे चला कैंप सब्सक्राइब करेंगे हैं यहां तेंडर मिला किसी और सरकार में जिसको जो लेना देना ले लिया अब इसमें वो पेमेंट लेना चाहेंगे कैसे देगा किस हिसाब से टेंडर मिना नहीं समिच्छा तो करेंगे अब देखा कि जितनी यह जनाओं चल लेए चोटे से लेकर बड़ता सारी यह जनाओं को नहीं रोग दिया इसके पीछे यह कहीं सरकार को यह सिकायत मिली है बड़े पैमाने पर जो है यह जनाओं में खेल हुआ है उसी वज्धानवार रकर के उन सारी यह जनाओं का काम र जेना चाहिए और वित्ती अनुसासन को कायम कटकोर वित्ती अनुसासन के जिसा में काम करने की दुरत थे एकदम विर्कुल सही कहा रहा है यह लोग जो है ना सीजी की रिपोर्ट को यह लग लेटर मान लेता है उगरवरी की बात करती है और मित्ता की बात करती है यह बोल जिन्दगी बरबाद हो गई की रिपोर्ट में बड़े बड़े नेता हो चाहे जगनात मिश्र रहे हो चाहे लालू यादव रहे हैं या इसकंद्र में आपके बहुत सारे लोग उसे अगर ध्यान दे दिये हो तो जेर जाने की नौबत नहीं आती है और आज पिर वही इस्ति परना जो है खाली घपले घोटाले पर सीजी कह वाले से सकता है लेकिन हम नहीं देखा है कि कभी किसी नोटिस लिया हूँ उस पर और कहीं रुकने की कोसिस की गई है अभी जो यह नया बजट आ रहा है है इससे राज के लोगों को किस तरीके की उमीद करनी चाहिए हम तो यह कहेंगे कि देखिए एक बार जारकर्ण के लोगों को अभाव की जिन्दगी जीने की यादर डाल लेनी चाहिए क्योंकि हमन सोरन को पहर पर खड़ा होने लिए समय देना चाहिए पहले दुचार छे महिने में जहां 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 चेद है उसको पहली बंद करें आए मन सोरन को कंचे कम समझने को मौका देना चाहिए बहुत ज्यादा कोई अपेच्छा नहीं पालनी चाहिए क्योंकि हम बताए ना को कि जन्मन लेते हैं यह चिंता होगी कि बच्चों का हम दूद चैसे पिलाएंगे उसका पालन पोर्शन कैसे करेंगे को पोर्शन का सिकाल सुरू में अगर बच्चा हो जाए ऐसे भी जार्कंड की एक डंबना रिजिसमा जार्कंड राज्य बना कोई आर्थिक पैकेज नहीं मिला कोई विसेस पैकेज नहीं मिला अभाव में पैदा हुआ ओ आज तक दिखता है केंदर की करज में ही डुबा और आज तक देखता ह सिंदर की वह से कभी विसेस पैकेज की बाद नहीं हुई साइद ये रहा इसलिए भी नहीं रहा होगा कि वाजपा तो इमान टेकन फार ग्रांटन बांते चलती थी कि यहां से तो हमको मिल ही जाएगा जब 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 उसको देने गा उससे में बाजपेज जी थे उन्होंने बाद में मोदी जी ने बहुत कुछ दिया विसेस पैकेज के नाम पर आंधरवाले में कि बहुत वाज्यों मिला लेकिन जार्कंड का वो हिस्सा भी तक वाकी हम तो चाहेंगे मोदी जी से आम आग्रह करेंगे कि जार्कंड की इस्तित्री देखते हुए वारत एक विसेस प बर के आपको लोग सवा में दिया है यहां के लोगों ना दिया 12 सीटे आपने मांगी 12 सीटे में आप जार्कंड के लोगों की जोली बरिये आप विसेस पैकेज दीजी जार्कंड कैसा प्रदेश के जो देश की 70% खनीज की जरुते पूली करता है खनीज की रोयल्ती है कि हम दूसरे को रोशन करते हैं अंगेरे में यहां से खाली होती है इस संपदा की जो हम शुरच्छा करते हैं जो गाड़ से आप आरा लगाते हैं उसके पैसे उससे नहीं निकलते हैं तो रॉइल्टी बढ़ाना चीहारहनु मंवन! ते हिस्टयारी की बात हो रहे है मानिकाने की बात हो तुल दुण करिए मैंत समय है कि कंद्र बी विदालता है कि साथ मतलष बिचार करें या जी खनिश संपता तो या इन राजहों में भी विवना उसका थोड़ा मालिक तो राज भी बने सब किंद्र बन जाएगा तो राज जेगे क्या होगा तो लोग कह रहा है ना कि कल कर खाने में अगर जमीन दे रहा है तो रहियत को आप जो उसका मालिकाना हग दीजिए हम तो कहेंगे कि थोड़ा ही सही शुरुआत तो होने चाहिए क कि वो कैसे इस विशम परिस्थिती का सामनक करे और राज को विकास के पत्पर आगे लेकर जाए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद